समुद्र के नीचे क्या है? ये सवाल हर किसी के जहन में आता है. अगर आप खुद से समुद्र के नीचे जाकर इस बात को पता करना चाहते हैं, तो आपको मात्र 7,50,000 डॉलर यानि की भरती मुद्रा में 5,50,000,000 रुपे खर्च करने पड़ेंगे, जिससे आप समुद्र की स वीडियो में हम बताएंगे कि समुद्र के नीचे क्या है? बने रहे इस वीडियो के साथ, धर्थी के 71% हिस्से में समुद्र फैला हुआ है, जो अपने भीतर ना जाने कितने ही रहे से समेटे हुए है. आज तक इंसान समुद्र का सिर्फ 5% हिस्सा ही देख पाया है, जबक समुद्र अपने भीतर क्या कुछ समेटे बैठा है, समुद्र के नीचे क्या है? यह जाने से पहले हमें यह पता करना होगा कि समुद्र भना कैसे होगा, पर ये धर्थी के इतने बड़े हिस्से में कब और कैसे फैला? अगर व्यज्यानिकों की माने, तो समुद्र का जन्म आज से लगभ पचास से सौ करूर साल के बीच हुआ होगा जब धर्ती बिलकुल धंडी हो चुकी थी और शुद्ध ब्रहों और उलकापिंडों की टकर से उसकी सतय पर विशागए गड़ों का निर्माण हो चुका था। पानी लाने का काम शुद्ध ग्रहों, उलकापिंडों और कॉमिट ने किया था जो बर्फ के रूप में धर्ती पर पानी लाते थे और प्रिफी की सतय से टकरा कर बर्फ के टुकडे चारों तरफ बिखेर देते थे। इस तरह वेविन रूप से धर्ती पर जमा हुए पानी न समुद्र के नीचे अनिकों प्रकार के जिवजन्तू और मचलिया निवास करती हैं, जिनने देखबाना भी इंसान के लिए संभव नहीं हैं। समुद्र के वजन जितने भारी भरकम जीव निवास करते हैं, जिनने इंसानी आँखों से देखबाना बहुत ही मुश्किल है। समुद्र के दुरलग पेड़ पौधे और बैक्टिरिया मौजूद हैं, जिनने देखकर वज्ञानिक भी हैरान है। समुद्र के सिर्फ 5 प्रतिशत हिस्दे में ही 35,000 से ज्यादा अलग-अलग प्रजाती के बैक्टिरिया, 5000 से ज्यादा वाइरस और डेड़ लाग से ज्यादा एक कोशे के पौधे मौजूद हैं। इससे बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि प्रत्वी पर मौजूद 71% समुद्री हिस्से में क्या कुछ और कितनी प्रकार के बैक्टिरिया और वाइरस मौजूद होंगे। इस समुद्र में सिर्फ मचलियों के भी लाखो प्रजातिया रहती हैं। अलकि समुद्र के अंदर सांपों को खोजबाना अपने आप में बहुत ही चिनोती वाला कारी हैं। के समुद्री सांप, अकसर चटानों और जली पौधों के बीच छिपे हुए रहते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि समुद्र में विशालकाय अनकॉंडा होने की भी संभावना चताई जाती है। वेज्यानिकों की माने तो समुद्र में सून वाले अनिको प्रकार के ऑक्तोपस पर जाते हैं। इसके लवा यहां कीडे मोकोडे और जिंगों की करूड किसमें मौजूद हैं। समुद्र के अंदर कमल की फूल की तरह दिखाई देने वाले अलग-अलग प्रकार के विंगती हुए फूल, ब्लड रैड, समुद्री फैनी और सेकडो भुजाओं वाले पौधे, कूरल और शैवाल पाए जाते हैं। समुद्र में सबसे गहरी जगे, पश्यमी प्रशांत महासागर में समुद्र की सबसे गहरी जगे मौजूद है, जिसे मारियाने ट्रेंच की नाम से जने जाता है। इस जगे के सबसे गहरे पॉइंट को चैलिंजर डीप कहा जाता है, जिसकी गहराई 10,902 से 10,929 मीटर तक मापी गई है। समुद्र की इस गहरी जगे पर इतना ज्यादा अंदिकार होता है कि वहाँ किसी भी चीज़ को देखने के लिए स्पेशल चश्मे पहनने की ज़रुत परती है। इस जगे पर ना तो सूरी की रोशनी पहुंच सकती है और ना ही कोई कृतिम प्रकाश, अनक के अड़वांस टेकनोलोजी की मदद से वग्यानिक हर वक्त इस एरिया पर निगरानी बनाए रखते हैं। जहां पानी का दवाव इतना ज्यादा होता है कि किसी भी नॉर्मल इंसान के लिए यहां तक पहुचपाना और जीवित वापस लोटना बहुती मुश्किल काम चलिंजर डीप में अब तक किंदी के सिर्फ कुछ लोग ही गए हैं। आपको बताते कि समुद्र का यह हिस्सा एवरिष्ट की चोटी से भी ज्यादा गहरा है। अगर एवरिष्ट की पहाड को पुल्टा करके चलिंजर डीप में ढाल दिया जाए तो वह गहराई में दो मीटर की दूरी पर खत्म होचाएगा। इतना ही नहीं समुद्र की इस गहरी जगह पर जाने के लिए काफी ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रुत पढ़ती है। यहां पहुचने के लिए आपको साथ लाख पचास हजार डॉलर धनराशी खर्च करनी होगी। इसके दिनों में एक बार खानी की तलाश में पानी की सत्य तक जाने की कोशिश करते हैं। इन जीवों ने खुद को मुश्किल परिस्तितियों में जिन्दा रखने की कलाश सीख ली है। जिसकी वज़े से सी लेवल से इतनी गहराई में भी उन्हें कुछ नहीं होता है। वैग् समुद्र उपर से देखने पर जितने शान्त और नीले दिखाई देते हैं, इसके अंदर की दुनिया उतनी ही ज्यादा रंगीन और उथल पुथल से भरी होई है। आप सूच भी नहीं सकते हैं कि समुद्र के नीचे गोफाओं से लेकर सक्री जौलमखी तक मौजूद हैं। पानी के अंदर मौजूद गोफाओं में टेराकी का आनंद उठा सकते हैं। समुद्र में सक्री जौलमखी की भी बहुत बड़ी संख्या है। जिनसे निकलने वाले गर्म लावा, समुद्र के अंदर नली जैसी गोफाओं की रचना करता है। हवाई में समुद्र के अंदर जॉलम की विस्पूर से बनी गुफाएं मौजूद हैं जिनकी आकरती बेहत पतली और नली जैसी है इसी तरह चीन के गहरे समुद्र में मौजूद रैनवो केव परेटन और एडवेंचर के लिए आम लोगों के बीच काफी ज्यादा मशूर है जो कुछ साल पहले समुद्र का जलिस तरकम होने की इस्तिती में आम लोगों की नेजर में आई थी इसके बाद इस गुफ़ा को परेटन को बढ़ावा देनी के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा जहां रंगीन दीवारें देखनी को मिलती है इस रैनवो गुफ़ा की लंबाई 240 मीटर है जो समुद्र की खोबसूरत और रहस्माई दुनिया देखनी का एक अच्छा विकल्प है समुद्र के अंदर मौझूद सक्रिय जॉलमुखी में भी विस्पोर्ट होता है जो पानी के एक सीमी तेलाके को गर्म रखने का काम करता है इसके लावा विस्पोर्ट से निकलने वाला लावा और अने खरीस तत्वा समुद्र के पानी को जरूरी पोशक तत्वा प्रधान करते हैं जिससे खारे पानी में भी अने को प्रकार के शैवाल और जली पौधे पनब जाते हैं समुद्री जौलमखी बैक्टेरिया और वाइरस को जिन्दा रखने का भी काम करते हैं और इसका गर्म पानी कई जीवों और मचलियों के लहने के लिए बिलकुल अनकून होता है कई बार समुद्री जौलमखी में विस्पोर्ट इतना तेज होता है कि उसकी वज़े से उची-उची लहरों और सुनामी का चन हो जाता है ऐसी में कई बार समुद्री जौलमखी खतरनाग भी सावित हो जाते हैं उची-उची पहाडों का घर यह तो हम सभी जानते हैं कि प्रिथी पर उची-उची पहाड और खुबसूरत परवती शंकलाएं मौजूद हैं जिनमें माउंट एवरेस्ट से लेकर अनिको विशाल का पहाड शामिल है लेकिन क्या आपको पता है कि जमीन की तरह ही समद्र के अंदर गहरायों में भी उचे-उचे पहाड मौजूद होते हैं जिनें देखना अपने आप में अद्वुत अनुभव होता है समद्र के अंदर मौजूद सबसे लंबे और उचाय वाले पहाड को माउना किया माउंटेन के नाम से जाना जाता है जो हावाई में प्रशांत महसागर के एक बड़ी हिस्से में फैला हुआ है इस पहाड को हावाई के दियुप से भी देखा जा सकता है जो पानी के उपर तैरता हुआ दिखता है लेकिन यह पहाड जितना पानी की सतय से उपर मोजूद है उतना ही इसका आधिस से ज़्यादा पानी के अंदर समद्र में डोबा हुआ है अगर माउना किया माउंटेन जमीन पर मौजूद होता तो प्रिध्वी की सबसे उची चोटी होने का ताज माउंट एवरिष्ट के सिर नहीं बलकि इस पहाड के पास होता समदर के अंदर मौजूद माउना किया की उचाई 6,000 मीटर है जबकि समदर की सब्सक्राइब से उपर इसकी उचाई 4,205 मीटर है इस हिसाब से अगर पूरे की पूरे माउना किया पहाड की लंबाई को मापा जाए तो इसकी कुल उचाई 10,210 मीटर तक हो जाती है हलाकि समदर के अंदर गहराई तक मौजूद होने के बावजूद भी इस पहाड की चोटी आसर में एक जोलम की है जिसमें सालों पहले विस फोट हुआ करता था ठीक इसी प्रकार समुदर में हजारों छोटे बड़ी पहाडों को खुजा जा चुका है जिनकी संख्या एक लाख से भी ज़्यादा हो चुकी है आम तोर पर समुदर के अंदर पाए जाने वाले पहाडों की हुचाई एक सी तीन किलोमीटर के बीच होती है जिनका ज्यातातर हिस्जा पानी के अंदर ही डुबा रहता है हलाकि कुछ पहाड समय के साथ पानी से बाहार आ जाते हैं जिसका मुख्य कायरड जल स्तर का कम हो जाना होता है आपको बता दे कि दुनिया भर में मौजूद आईलेंड्स यानि डुपों का जन समुदरी पहाडों के पानी से बाहार आ जाने के कायरड हुआ है जिनका आकार अकसर चप्टा होता है हवाई द्वीप का निर्मार भी समुदरी पहाड के पानी से बाहर आ जाने के वज़े से ही हुआ है जो आज परिटको के लिए बहतरीन टूरिस्ट प्लेस में से एक बन चुका है मदी सागर के अंदर दुनिया की सबसे विशालकाय परवत शंकला मौजूद है जिसके लंबाई 64,000 किलो मिटर है समुदर के नीचे भी बहती है नदिया आज तक आपने सिर्फ यही सुना होगा कि दुनिया भर में बहने वाली नदिया पहाडों और ग्लीशियर से निकल कर आखिरकार समुदर में मिल जाती है जहां उनका सफर खत्मो जाता है समुदरी नदी का दर्जा दिया जाता है जिसमें बहने वाला पानी गर्म होता है यह धारा मेकसिको की खाड़ी से उत्पन होती है जिसकी वचे से इसे गल्फ स्ट्रीम के नाम से जाने जाता है समुदर के अंदर बहने वाली इस गर्म नदी की वचे से उत्तर अमेरिका के पूलवी तट से लेकर यूरोप के पश्मी तट तक तापमान गर्म रता है जो प्रिथी की जलवाई को परिवर्तित करने में एहम भूमिकने वाने का काम करती है समद्र के अंदर बहने वाली इस नदी को गूबल मैप पर भी देखा जा सकता है जो इतनी बड़ी है कि अगर दुनिया की सबी नदियों का पानी एक साथ मिला दिया जाए तो भी कल्फ की धारा का पानी ज्यादा होगा कल्फ की धारा की तरह ही दुनिया के अलग-अलग देशों के समद्री इलाकों के अंदर अनिकों नदिया बैती है जिने ब्राजिल की धारा, जापान की धारा और उत्री प्रशांत सागरी धारा के नाम से जाना जाता है समुदर के अंदर बहने वाली नदिया मुख्य रूप से समुदर में रहने वाले जीवों के लिए भूजन और पोशक तत्व जुटाने का काम करती है इसके साथ ही इनकी गर्म धारा विविन देशों के तापमान को नियंतरित करने का काम करती है समुदर में बहने वाली नदियों का निर्माण मुख्य रूप से तीन वजह से होता है जिसमें समुदर के पानी की डेंसिटी यानि घनत्व होता है जबकि एक घनत्व वाला पानी एक दूसरी से मिलता है तो उसकी वजह से समुदर के अंदर अलग से एक नई धारा निर्मित हो जाती है समुदर के अंदर नदी बनने की दूसरी वजह गर्म और ठंडे पानी की धारा का आपस में मिक्स हो जाना है जिसकी वज़े से समुद्र के अंदर अलग-अलग धारा पैदा हो जाती है समुद्र के अंदर नदी बनने की तीसरी वज़र प्रत्वी के घूमने की कती है जिसके कारण अलग-अलग दिशाओं में कल्फ की धारा बनने लगती है पूरी कचरी का घर समुद्र के अंदर चाही कितनी ही रहसिमई और अध्भुत चीज़ा मौजूद है लेकिन समुद्र के अंदर एक ऐसी चीज भी मौजूद है जो इंसानों की वज़े से इकटा हो रही है यह चीज है कूडा और कच्रा जो विविन देशों द्वारा समुद्र में फेक दिया जाता है समुद्र में सिर्फ मानवी कच्रा ही नहीं बलके अंतरक्ष से भी कुडा फेक जाता है जिसमें साटेलाइट से लेकर विविन रॉकेट और स्पेस क्राप्ट शामिल है समुद्र में पॉइंट नेमो एक ऐसी जगे है जों स्पेस में खराब होने वाली सभी चीजों को डंब कर दिया जाता है इस तरह समुद्र में मानव निर्मित कचरी की संख्या भी दिन बादिन बढ़ती जा रही है जिसकी वचे से समुद्री जीवजन्तों का जीवन खत्रे में बढ़ रहा है अगर मनुश्य ने अपनी गत्विदियों पर रोक नहीं लगाई तो आने वाले समय में समुद्र में मौजूद और प्राकर्तिक चीज़ें धीरे धीरे नश्ट होती चली जाएंगे अब तो आप समझी गए होंगे कि समुद्र के अंदर क्या कुछ मौजूद है अगर आपको ये वडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा आपको क्या लगता है कि समुद्र के अंदर और क्या कुछ मौजूद हो सकता है अपना जवाब हुमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं अज़के बस इतना ही नमस्का दोस्तो